नमस्कार, मैं रवीराय, जोतिस सर्वर में आप सभी का हर्दिक स्वागत हर्पा है। अपनी वीडियो की शिंकला में आज हम चर्चा करेंगे दामिनी योग के बारे। समझेंगे कि दामिनी योग होता क्या है, जन कुंडली में ये बंदा कैसे है और इसका प्रभाव कैसा होता है। पर इन सारी बातों से पहले मैं एक बात कहना चाहता हूँ आप लोगों से। आप लोगों के कमेंट्स आ रहे हैं कि मेरी कुंडली में मालवी है की नहीं, मैं विद्यश याप भांगा की नहीं, गुरु चांडाल योट का क्या प्रभाव होता है। तो देखे पूर्व के कुछ वीडियो में मैंने इसका उतर दिया है। अगली सब्तार जो वीडियो आएंगे उसमें भी आपको इसका जवाब मिलता रहे। इसी तरह आप चैनल से जुड़े रहें, आपको सभी प्रशनों का जवाब मिलता रहेगा। दूसरी बात, चैनल को ज्यादा से ज्यादा शेयर करके और सब्स्ट्राइब करके हमें अपना प्यार जरू है। क्योंकि मेरी हदली इच्छा है, मैं यह चाहता हूँ कि जो यह जोतिश का ग्यान है, वह अफैल है। इसका प्रचार प्रसार हूँ और लोग इससे लाभागमित हो सके। आइए, चर्चा को शुरू करते हैं। देखे, दामनी यह उगी कुड़ा अच्छा ही होते हैं। और जन्मपुंडली में बनने के लिए पुछ इपी के शर्त होते हैं, तब ही अमयरुमित होता है। और शर्त यह है, कि जन्मपुंडली में जो साथ ब्रह हैं, वह किनी भी 6 हैस्थानों पर होने चाहिए, 6 भाओं नहीं चाहिए। अब आपके मन में सवाल ये आए होगा, कि ग्राव तो नौ फक्त हैं, और गुरु जी साथ कार हैं? बिल्कुल सही कोच रहे हैं ग्राव नौ ही होते हैं, लेकिन यहां हम राहू और केतु की गड़्णा नहीं करते हैं, राहू और केतु को हम यहां छोड़ देते हैं और बाक पधर्मा मंगल गुरु बुद्ध शुकर और शनु अब यह जो सात ग्राह है या कि नहीं भी इच्छा स्थानों में हो तो यह दामनी यूग बनता है छह राश्यों पर भी आप समझ सकते हैं किनी भी छह राश्यों में जनकुंडली परिस्थीतों बनता है अब दामनी होते हैं भुति प्रंदी यह प्रकृति प्रकृति के नजले brown hok तो उसका उत्तर तुरत देते हैं कालपनिक होते हैं कलपना में रहना पसंद होता है इनको पर साथ ही यथार्थ पर कलपना के बीज के सामन जिससे भी समझते हैं सिर्फ कलपना में नहीं कोई रहते हैं कलपना को यथार्थ की धरातल पर लाने की भी पूरी पुशिश करते हैं दामनी योग वाले व्यक्ति तो दामनी योग का जो सबसे बड़ा पभाद जो मैंने देखा हैं यह सारी चीज़े तो हैं पर दो चीज़ें सबसे जादा इतने इनको आप पॉब्लिक बेस पर खड़ा कर दीजिए लोगों के बीच खड़ा कर दीजिए कहीं कुछ बोलने को कर दीजिए व्याविल होते रहते हैं कब बोले कब मौका मिले कब मेरी बात पठने का मौका मिले तो यह एक इनका जो विशेज गोन होता है वह दामनी योग से परिलिक्षित होता है लेकिन दामनी योग के शुफ फलू में वृधि के लिए यहावी देखना अनिवारे है कि ग्रह जहां च्छाव वहाव में बैठे हैं या जिन च्छाव राश्यों पर बैठे हैं वहाँ पर क्या वो ग्रह किस अवस्था में इस्तित हैं क्या वो वर्गों में इस्तित हों नमाल से मैं अच्छे क्रहुते द्रिष्ट हों तो शुफ फलू में उत्रोतर विर्धी होती जाएगी और वेक्ती जीवन काल में काफी तरक्य प्राप करेंगे लोग प्रिय होंगे और सब सुखों से युद्ध होंगे तो आप अभी अपनी कुं दो चार आठ ऐसे देख लीजिए दस बारा इंपर इस्तित है क्या तो इससे आपको एक आकलन लग जाएगा अपनी कुंबली को देख करके तो आज की कायत्र में बस इतना ही अगला वीडियो जो है ऐसे ही योग उपर निम्रोलोजी पर अस्ट्रोलोजी पर आता है नमस्क